नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 7 दिसंबर 2022। देख लेते हैं Indian Express के Editorial Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल रहेगा रशिया के ऑयल एक्सपोर्ट की प्राइसेस को कैप करने के लिए अभी जो रेजोल्यूशन एक तरीके से फाइनलाइज हुआ है और मंडे से वो इम्पोज भी कर दिया गया है, जिसमें यूएस, जी सेवन, मतलब एक तो यूरोपियन यूनियन है, एक ये क्या नाम है इसका ऑस्ट्रेलिया हो गया और एक यूके, इन्होंने मिलकर के ये रेजोल्यूशन लिया है, यूएसए सॉरी, ठीक है। तो इन्होंने मिलकर के ये डिसाइड किया, European Union plus G seven plus Australia, yes इन्होंने। फिर इसके अलावा एक और हम बात करेंगे कि अभी रिसेंटली जो जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड को जो अप्रूवल दिया गया है, ठीक है ना, क्रॉप करने के लिए या ग्रो करने के लिए एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में, तो उसको लेकर के ऑब्जेक्शन बहुत आ रहे थे, तो गवर्नमेंट की तरफ से आर्ग्यूमेंट्स आए हैं, वो समझेंगे। और एक हम समझेंगे सेम सेक्स मैरिज को लेकर के अभी सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन लगी हुई है, उससे संबंधित आर्टिकल को। तो देखते हैं इनको तीनों को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है the GM bogey. Explain page का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया गया है, देख लेना आप उसको डिटेल में, ठीक है, जिसमें हमने पूरा अच्छे से देखा था और पहले भी डिस्कशन कर लिए हैं। एक्सप्लेन पेज पे तो आ गया बेसिक कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जो हर्बिसाइड टॉलरेंट क्रॉप है मस्टर्ड की, उसको अलाउ किया गया है और कुछ रेगुलेशंस भी इम्पोज किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। ये तो एक्सप्लेन पेज का डिस्कशन था। फिर हमने एडिटोरियल पर डिस्कस किया था, जिसमें बताया Editorial Idea पेज पे, जिसमें बताया गया था कि जी क्या कंसर्न्स हैं इस जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप को अलाउ करने में। अब यहाँ पर हम बात करेंगे गवर्नमेंट ने क्यों लॉन्च किया है, गवर्नमेंट की तरफ से क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं। तो देखो, minister of environment Bhupendra Yadav ji हैं, उन्होंने ये कहा कि गवर्नमेंट ने क्यों इस particular crop D M H eleven mustard को अलाउ किया, या फिर क्या है कि genetically modified hybrid mustard D M H eleven को अलाउ किया है कॉमर्शियल कल्टीवेशन के लिए। तो इसके तीन कारण बताए हैं। फर्स्ट लॉजिक तो ये कि हम already on already genetically modified crop based edible oil import करते हैं और उसको हम कंज्यूम कर रहे हैं। तो भाई जब हम खुद imported genetically modified crop oil को कंज्यूम कर रहे हैं तो हम डोमेस्टिकली क्यों नहीं प्रोड्यूस कर सकते फिर, जब उसमें प्रोडक्टिविटी राइज हो सकती है। तो इंडिया इंपोर्ट जितना करता है ना, उसमें आप देख लो हम इंपोर्ट कितना करते हैं एडिबल ऑयल, 14.03 मिलियन टन, ठीक है, और वर्थ कितनी है लगभग 19.6 बिलियन डॉलर्स, ठीक है। ये अक्टूबर 2022 तक का डेटा हमारे पास में अवेलेबल है। तो आप खुद देखो कि इतना हम इंपोर्ट करते हैं और उसमें से सोयाबीन ऑयल जेनेटिकली मॉडिफाइड है, एंटायरली मॉडिफाइड, जेनेटिकली मॉडिफाइड है। दूसरी बात करें कि बीटी कॉटन से निकलने वाला जो ऑयल है उसमें भी 1.3 मिलियन टन के लगभग तेल निकलता है हमारे यहाँ पर डोमेस्टिकली। तो बीटी कॉटन भी तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, इसका मतलब ये भी जेनेटिकली मॉडिफाइड एडिबल क्रॉप होगी, एडिबल ऑयल हो गया। फिर बात आ जाती है नेक्स्ट कि दूसरे, अगर हम दूसरे एडिबल ऑयल्स की बात करें तो वो भी हम कहीं ना कहीं जेनेटिकली मॉडिफाइड यूज़ करते हैं, चाहे फिर वो सोयाबीन हो या फिर आप देख सकते हो एनिमल्स को हम फीड करते हैं उनके लिए जो मील है वो भी। तो कुल मिलाकर के जब इम्पोर्टेड मटीरियल ही जेनेटिकली मॉडिफाइड अगर चलता है तो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड क्यों नहीं? पहला लॉजिक तो ये था। दूसरा लॉजिक ये बताया गया है कि ये जो जीएम मस्टर्ड DMH 11 जो तैयार किया गया है ना, ये बीज, ये रेगुलेटरी प्रोसेस को ध्यान में रखकर बनाया गया है। ये प्रोसेस जो था वो 2002 से शुरू हो गया था और दिल्ली यूनिवर्सिटी की लीडरशिप में सारा काम हो रहा था। प्रॉपर बायोसेफ्टी प्रोसेसेस को ध्यान में रखते हुए फिर रिसर्च हुई है, इवन फील्ड ट्रायल भी हुए हैं, बोले मल्टी लोकेशनल फील्ड ट्रायल किए गए हैं रबी क्रॉप 2014-15 में, तो वहाँ पर अच्छे प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स मिले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो फील्ड ट्रायल किसने कंडक्ट करा है, Indian Council of Agriculture Agricultural Research, जिसके ऊपर ऑब्जर्वेशन सुपरविजन किसका रहा, Department of Biotechnology and genetical genetic Engineering Appraisal Committee, जो कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं। तो बोला इन सब के ऑब्जर्वेशन के अंडर में ये फील्ड ट्रायल किए गए थे। तो बोले हमारे पास में जब प्रॉपर एक डेटा भी अवेलेबल है और पब्लिक डोमेन में भी अवेलेबल है पूरी रिसर्च का जो आउटकम है, तो उसके बावजूद फिर अलाउ करने में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। और दूसरी अगर बात करी जाए तो आप एक चीज़ बताइए कि जब कोविड वैक्सीन आया था तब भी तो इन्हीं साइंटिफिक बॉडीज़ ने, इन्हीं मॉनिटरिंग बॉडीज़ ने काम किया था, उस टाइम पर आपने ऑब्जेक्शन क्यों नहीं किया, फिर कोविड के वैक्सीन को अलाउ क्यों किया गया, ठीक है। तो हम इन इंस्टीट्यूशंस पे ऑब्जेक्शन इस तरीके से नहीं उठा सकते जिस तरीके से ऑब्जेक्शन राइज किए जा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जो ट्रांसजेनिक या हाइब्रिड या फिर कहें हम बात जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं, इनका जब ट्रायल लिया गया था मस्टर्ड का, तो वहाँ पर हनी बीज का भी बिहेवियर बोले ज़्यादा कोई असर, कोई इतना एडवर्स इम्पैक्ट उन पर देखने को नहीं मिला, क्योंकि आपको पता है कि वहाँ पर जो पॉलिनेशन का जो काम है सरसों पे, मस्टर्ड पे, वो मधुमक्खियाँ करती हैं, तो वो चीज़ वहाँ पर नहीं देखी गई, तो फिर प्रॉब्लम कहाँ है, ठीक है। तो तीस दूसरा आर्ग्यूमेंट ये था कि प्रॉपर मैनर में रिसर्च किया गया और पब्लिक डोमेन में पूरा डेटा अवेलेबल है। तीसरा आर्ग्यूमेंट ये है कि DMH 11 जो है, अगर हम इंडिजिनस टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन पे डेवलप करें, जिसमें जो जीन जिनके बेसिस पे इस पर्टिकुलर क्रॉप को मॉडिफाई किया गया है उनका नाम है बार्नेस, बैरिस्टर एंड बार। बोले इन तीन जीन्स का हमने यूज़ किया है, बेशक हमने ये मल्टीनेशनल कंपनीज से लिए हैं ये जीन, पर डेवलप जो किया गया है वो इंडिजीनस टेक्नोलॉजी के बेसिस पे है, तो इसमें यहाँ पर डरने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि हम लोकली प्रोड्यूस करेंगे इस DMH को। हाइब्रिडाइजेशन जो है, हाइब्रिडाइजेशन का मतलब आप मिक्स क्रॉप तैयार करने की कोशिश करो, जेनेटिकली मॉडिफाइड कर रहे हो, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे क्या एक तो ऑयल की ऑयल का प्रोडक्शन बढ़ेगा। दूसरी चीज़, ऑयल की क्वालिटी और डिजीज़ रेजिस्टेंस भी तो बढ़ रहा है ना, तो वो भी आप देखो। तो इस तरीके से ये तीन आर्ग्यूमेंट्स मेनली दिए गए हैं कि भाई क्यों हम इस D M H eleven genetically modified mustard को अलाउ कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एडिटर हैं वो भी इसी चीज़ को कह रहे हैं कि बोला हम जिस तरीके से स्वदेशी मूवमेंट को आगे चलाना चाहते हैं तो जो टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन हम लोकली दे पा रहे हैं उसका हमें बेनिफिट मिलना चाहिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है Cap Doesn't Fit. देखो मंडे को क्या हुआ, जी सेवन मैंने बता दिया आपको, जी सेवन हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, और उसके अलावा एक कौन बच गया आपका, ये क्या बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया। इन्होंने मिलकर के डिसाइड कर लिया कि रशिया अब जो कोई भी क्रूड ऑयल का कंसाइनमेंट एक्सपोर्ट करेगा तो उसकी रेट जो है वो साठ डॉलर पर बैरल से ज़्यादा नहीं हो सकती। अगर इससे ज़्यादा रेट पे रशिया तेल बेचता है तो जो इंश्योरेंस कंपनीज इंश्योरेंस देती हैं रशियन ऑयल एक्सपोर्टिंग कंपनीज को, जो कि यूरोपियन यूरोपियन बेस रखती हैं, यूरोप से बिलोंग करती हैं, और या फिर जो टैंकर्स जिनमें रशिया अपना ऑयल एक्सपोर्ट करता है वो जो कि जी सेवन कंट्रीज से सोर्स होते हैं, तो बोला उनकी सोर्सिंग बंद कर दी जाएगी, ठीक है। तो अब आप देखो इसमें टारगेट क्या है कि रशिया के जो भी ऑयल एक्सपोर्ट से जो रेवेन्यू आती है उसको रिड्यूस करना, जिससे कि वो यूक्रेन में अटैक जो कर रहा है उनको वो कम कर सके, ठीक है। अब आप देखो कि यहाँ पर जो एक मुद्दा है यूक्रेन के युद्ध को रोकना, ये बिल्कुल ठीक बात है कि रोकना चाहिए, पर सवाल यह है कि जो पैतरे अपनाए जा रहे हैं ना वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा, वो ग्लोबल ऑयल मार्केट को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर देंगे, बहुत ज़्यादा डिसरप्शन क्रिएट करने वाले हैं ये, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम पे अगर हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे देश के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हम तो ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री हैं। अगर रशिया ने वहाँ पर रिटेलिएट कर दिया, जैसे कि हमने एक्सप्लेन पेज पे कल परसों डिस्कस किया था कि रशिया अगर रिटेलिएट करे, रशिया ने वैसे मना कर दिया हम नहीं मानेंगे ये चीज़ और हम तो हमारे रेट्स पे बेचेंगे, तो इसके लिए फिर बाद में अगर रशिया ऑयल मार्केट में रशिया अपनी सप्लाई को रोक देगा तो सप्लाई पहले से ही कम है, और अगर रशिया ने अपनी सप्लाई को रोक दिया इस कैप को देखते हुए, तो इसके चक्कर में इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइसेस और बढ़ जाएंगी, जो कि फिर हमारे जैसे इंपोर्टिंग कंट्री के लिए एडवर्स हो जाएगी कि नहीं। अगर हम देखें तो रशिया में जो कोई भी रशिया से क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट होता है ना, उसमें टैंकर, इंश्योरर, जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं वो ज़्यादातर जो हैं वो यूरोप बेस्ड ही हैं, जी सेवन कंट्रीज से बिलोंग करती हैं, ये जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है ऑयल एक्सपोर्ट के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर कैपिंग साठ डॉलर की लगा दी गई है, पर यह बात चलो ठीक है कि रशिया से जो क्रूड ऑयल निकलता है उसको बोलते हैं यूराल क्रूड, ठीक है। तो यूराल क्रूड जो है ना, इसकी रेट अभी इस टाइम पे चल रही है मिड सिक्सटी सिक्सटीज़ में, मतलब आप ये बोलो sixty five, sixty seven, sixty six, sixty four dollars पर बैरल के हिसाब से रेट चल रही है। तो यहाँ पर एक तो इफेक्टिवनेस पे सवाल उठाया जा रहा है कि आपने ये साठ डॉलर ही क्यों लगाया, केवल एक सिंबॉलिक मैसेज देना चाह रहे हो।
दूसरी चीज़ ये कि रशिया ने साफ साफ मना कर दिया कि इस तरीके के मेजर्स को हम बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। तो प्रॉब्लम क्या है कि जी सेवन अपनी तरफ से या फिर ये डेवलप्ड वेस्टर्न कंट्रीज हैं, ये तो कोशिश कर रहे हैं कि रशिया पे पकड़ बनाई जाए कैसे भी करके, पर रशिया का जो क्रूड ऑयल है ना वो करंटली अगर हम गल्फ कंट्रीज से जो ओरिजिनेटेड क्रूड ऑयल है उसके कंपैरिजन में या ब्रेंट क्रूड ऑयल है ना उसके कंपैरिजन में सस्ता बिक रहा है, क्योंकि ब्रेंट क्रूड ऑयल की प्राइस कितनी जा रही है, एट्टी वन डॉलर्स पर बैरल, और रशिया तो ऑलरेडी एटी सिक्सटीज़ में बेच रहा है, सिक्सटीज़ डॉलर्स में, तो उस तरीके से ऑलरेडी सस्ता है। फिर बात आती है इस सैंक्शन को लगाने के बाद में जो भी इंपोर्टिंग कंट्रीज हैं उनके क्या एक्शन रहेंगे। तो देखो इंडिया और चाइना तो पहले से ही रशिया से डिस्काउंटेड रेट पे, इंडिया तो ऑलरेडी डिस्काउंटेड रेट पे तेल खरीद रहा है। एक टाइम था आज के पाँच सात महीने पहले जब हमारा और रशिया का बायलैटरल ट्रेड जो था वो बहुत कम हुआ करता था। अब वो ही ट्रेड अभी तक जितना भी रशिया के साथ ट्रेड होता था ना वो हाईएस्ट लेवल पे पहुंच गया। इंडिया रशिया से जितना ऑयल इंपोर्ट करता था, आज रशिया सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया है ऑयल का इंडिया के लिए। इंडिया इंपोर्ट करता है जहाँ से, ठीक है। और केवल हम वन परसेंट हमारी रिक्वायरमेंट फुलफिल किया करते थे क्रूड ऑयल की अगर बात करें रशियन इंपोर्ट से, पर आज रशिया से हम लगभग लगभग ट्वेंटी परसेंट तक हम इंपोर्ट करते हैं क्रूड ऑयल, और सबसे बड़ा इंपोर्ट एक्सपोर्टर बन गया हमारे लिए। तो ऐसे में अगर ये जी सेवन या डेवलप्ड कंट्रीज़ के द्वारा सैंक्शंस लगाए जाते हैं तो इंडिया और चाइना तो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ रास्ते निकालेंगे, क्योंकि नेशनल इंटरेस्ट प्रायर है भाई। और चाइना और रशिया ने तो इस चीज़ के लिए इंटेंट भी शो कर दिया है कि अपनी खुद की इंश्योरेंस कंपनीज है वो लॉन्च कर देंगे अगर ये वेस्टर्न कंपनीज मना करती हैं इंश्योरेंस देने से तो, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हाल ये कुछ है कि यूक्रेन को, यूक्रेन में वॉर को रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नो डाउट रुकना चाहिए, पर ये जो रिटेलिएशन है वेस्ट की तरफ से, ये बहुत सारे कंट्रीज़ के सॉवरेन इंटरेस्ट को कहीं ना कहीं हार्म पहुंचाने वाले हैं। जैसे कि अगर इंडिया की बात करें तो हम एक इंपोर्टिंग कंट्री हैं, ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री हैं, तो हम तो हमारे हिसाब से ही हम डिसीजन लेंगे। तो ऐसे में ट्रेड को वेपनाइज करना, ये एक अटैम्प्ट है जिसमें ट्रेड को वेपनाइज किया जा रहा है, जो कि ग्लोबल सप्लाई चेन को डिसरप्ट करेगा, जो कि ऑलरेडी ग्लोबल सप्लाई को डिसरप्शन पहले से देख रहे हैं हम, पेंडेमिक की वजह से, कोविड की वजह से, कोविड की वजह से और ये रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से। तो ऐसे में जो एनर्जी पुअर कंज्यूमर्स है ना, उन कंट्रीज़ की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इस युद्ध में, उसके बावजूद भी उनको क्राइसिस का सामना करना पड़ सकता है अगर रशिया अपने एक्सपोर्ट्स को रोक देता है तो। वैसे रशिया की तरफ से तो मैसेज एकदम क्लियर है कि हम उस कंट्री को एक्सपोर्ट ही नहीं करेंगे जो इस तरीके की कंडीशंस को हमारे ऊपर इंपोज करेगा कि जी हम तो साठ डॉलर पर बैरल से ज़्यादा देंगे नहीं, वेस्टर्न कंट्रीज ने बोला है। तो रशिया ने बोल दिया मत खरीदो, कोई बात नहीं है। तो इस तरीके का सिनेरियो अभी जो है क्रिएट हो रहा है, जिसका आउटकम जो है वो लॉन्ग टर्म में लग नहीं रहा कि कोई पॉजिटिव दिखेगा, क्योंकि अभी तक यूरोपियन यूनियन या फिर इन वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा जो भी एक्शन लगाए गए हैं ना, सैंक्शंस लगाए गए हैं रशिया पे, उनका कोई पॉजिटिव, उनके उनके हिसाब से पॉजिटिव आउटकम अभी तक निकला नहीं है।
अगला आर्टिकल है Husband Wife Spouse. बेसिकली मुद्दा है सेम सेक्स मैरिज से रिलेटेड। जयना कोठारी जी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इनका ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन लगी है जिसमें डिमांड की गई है कि जी सेम सेक्स मैरिज को लीगलाइज किया जाए, और इससे संबंधित पिटिशंस पहले भी केरला, दिल्ली हाई कोर्ट्स और कई हाई कोर्ट्स में 2020 के बाद से लगातार लगी हुई है। अब ये जो पिटिशन है ये डिमांड क्या कर रही है उसके बारे में अगर हम समझें तो गे कपल की ये स्टोरी है। इन्होंने आर्टिकल 32 के अंडर में ये पिटिशन डाली और ये कहा है कि सेम सेक्स मैरिज के अंडर में जो भी हमें राइट्स मिलने चाहिए, किस एक्ट के तहत, the special marriage act of 1954, तो बोला वो राइट्स हमें मिलने चाहिए। या तो हमें जैसे हेट्रोजीनस सेक्स वाले जो होते हैं, जैसे मेल फीमेल के बीच की जो शादी होती है, उनको जो अधिकार मिलते हैं ना, बोला वो के वो अधिकार सेम सेक्स मैरिज को भी, मैरिज के जो इंडिविजुअल्स हैं, ग्रुप कपल हैं, उनको भी मिलनी चाहिए। या फिर ये पिटिशन है कि जी अगर इस तरीके से ये स्पेशल मैरिज एक्ट इस सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्नाइज नहीं करता है अगर और इक्वल राइट्स नहीं देता है, हेट्रोजीनस, हेट्रोजीनस मतलब male female sex, male female marriage के हिसाब से उसी के तर्ज पर, तो इस एक्ट को सेम स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 को आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दो। ये पिटिशन यहाँ पे लगाई गई है। तो राइटर जो है वो यहाँ पर अपनी तरफ से आर्ग्यूमेंट देना चाह रही हैं कि ये जो स्पेशल मैरिज एक्ट है ना, इसमें सेक्शन 4 है जिसके बेसिस पे स्पेशल मैरिज एक्ट जिसमें इंटरकास्ट इंटर रिलीजन रिलीजियस मैरिजेस को रिकग्निशन देने की बात की जाती है, तो इसमें सेक्शन 4 है जिसके अंडर में कुछ कंडीशंस हैं वो डाली हुई हैं। ठीक है, इसमें क्या लिखा है कंडीशन में, पहली चीज़ तो ये कि किसी भी शादी को वैलिड तब कंसिडर किया जाएगा जब दो इंडिविजुअल जिनकी शादी हो रही है, है ना, अब यहाँ पे ये दो इंडिविजुअल का मतलब मेल फीमेल की बात हो रही है मेनली, तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग अगर देखें तो, तो इसमें ये बोला जा रहा है कि मेल की उम्र 21 साल, फीमेल की उम्र 18 साल कम से कम होनी चाहिए, तो वो शादी वैलिड कंसिडर की जाएगी। और इस सेक्शन 4 में Husband एंड Wife वर्ड लिखे हुए हैं, तो राइटर जो हैं वो यहाँ पर बोलना चाह रही हैं कि Husband एंड Wife का मतलब आप यहाँ पर सेक्सुअल ओरिएंटेशन की बात कर रहे हो, Husband का मतलब मेल, Wife का मतलब फीमेल, तो बोले इसको रिमूव करके ज़रूरत है कि यहाँ पर Spouse वर्ड को डाला जाए। ठीक है, और दूसरा यहाँ पर कंडीशन क्या दी हुई है कि Husband और Wife के लिए जो अधिकार हैं उन अधिकारों में क्या क्या प्रोविजन किए हुए हैं section 4 of special marriage act में, जैसे कि मैरिज का रजिस्ट्रेशन है, कॉन्जुगल राइट्स हैं, वो उनको छोड़ना, उनको रिमूव, उनको छोड़ना या फिर उनको कंटिन्यू करना, जुडिशियल सेपरेशन, डाइवोर्स, एलिमनी, ये इस तरीके के जो आप कह सकते हो राइट्स हैं वो दिए हुए हैं कपल्स को। कौन से कपल्स? जिनकी इंटरकास्ट मैरिज है, इंटर रिलीजियस मैरिज है, स्पेशल मैरिज हो गई है। अब सवाल ये आता है कि स्पेशल मैरिज के अंडर स्पेशल मैरिज एक्ट ऑफ 1954 के तहत ही ये पिटिशन लगाई गई है। तो यहाँ पर राइटर एक पॉइंट डालना चाह रही हैं कि जो कोई भी नॉन हेट्रोसेक्सुअल कपल होते हैं उनके अधिकार भी स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर में अगर लाना चाहते हैं तो यहाँ पर ज़रूरत है कि हस्बैंड वाइफ वर्ड को रिमूव करके और वहाँ पर स्पाउस वर्ड लिख दिया जाए। इसमें क्या होगा, फीमेल फीमेल मैरिज भी हो सकती है, मेल मेल मैरिज भी हो सकती है। तो इसमें आप किसको तो हस्बैंड बोलोगे, किसको वाइफ बोलोगे। तो इसकी बजाय क्या होना चाहिए कि इनमें आप स्पाउस वर्ड लिख दो, ठीक है, तो उससे फिर वो प्रॉब्लम जो है जेंडर वाली वो ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए एक यहाँ पर आर्ग्यूमेंट वहाँ पर राइटर के द्वारा सजेस्ट किया जा रहा है कि साउथ अफ्रीकन कोर्ट में भी, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में भी इसी तरीके का केस 2005 में गया था। केस का नाम है minister of home affairs versus Mary Ariana Fourie. इस केस में भी इसी तरीके की बात उठी थी और उसमें जस्टिस एल बी सैस इन्होंने ये कहा था, लॉ ऑफ मैरिज में जब बातचीत चल रही थी, डिबेट चल रहा था, और वहाँ का साउथ अफ्रीका का एक्ट है द मैरिज एक्ट ऑफ 1961, तो बोले सेम सेक्स कपल को भी एग्जैक्टली वही स्टेटस और वही बेनिफिट्स मिलने चाहिए जो कि हेट्रोसेक्सुअल कपल्स को मिलते हैं, ठीक है। और ये कहा था हस्बैंड वाइफ की बजाय वर्ड यूज़ किए जाए वहाँ पर स्पाउस। तो यहाँ पर राइटर जो है वो यही बोलना चाह रही हैं कि आप इन दो वर्ड्स को रिमूव करा के स्पाउस की, स्पाउस वर्ड को इंसर्ट कराने की डिमांड भी करो, आपकी पिटिशन में ये होना चाहिए था। ये एक सजेशन दे रही है राइटर यहाँ पर। फिर साउथ अफ्रीका का जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट था उसने पार्लियामेंट को 12 महीने का टाइम दिया था, भैया अमेंडमेंट लेकर के आओ और ये स्पाउस वर्ड वहाँ पे डालो, ठीक है। तो बोले ये, और साथ में एक चीज़ और बोली गई थी कि मैरिज एक्ट ऑफ 1961, साउथ अफ्रीका की बात कर रहे हैं ना, मैरिज एक्ट ऑफ 1961 में अगर सेम सेक्स कपल को स्टेटस, बेनिफिट्स इनकी अगर बात की जाए, अगर वो हेट्रोसेक्सुअल, हेट्रोसेक्सुअल कपल के लिए जितना राइट और अधिकार जो हैं वो मिल रहे हैं, तो एग्जैक्टली उनके लिए अधिकारों के साथ साथ में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेम सेक्स कपल के लिए भी बनेगी। भाई सीधी सी बात है, फैमिली एक इंस्टीट्यूशन आप स्टैब्लिश कर रहे हो तो आपको अधि-, अधिकार ही नहीं मिलेंगे, अधिकारों के साथ में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपकी जवाबदेहिता भी साबित होगी, ठीक है। तो ये चीज़ वहाँ पर बोली। तो राइटर यहाँ पर यही बोल रही हैं कि ये जो पिटिशन डाली गई है ना सुप्रीम कोर्ट में कि स्पेशल मैरिज एक्ट में ये जो प्रोविज़न है इनको करेक्ट करो, या फिर स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर में या तो सेम सेक्स मैरिज को आप रिकॉग्नाइज करो या फिर इस एक्ट को ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करो। तो यहाँ पर ज़रूरत थी कि इनको हस्बैंड वाइफ की जगह वर्ड स्पाउस इंसर्ट करने के लिए इनको पिटिशन में मेंशन करना चाहिए था। फिर राइटर बोलना चाह रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट में ये जो पिटिशन डाली गई है इसमें एक अपॉर्चुनिटी ये भी थी कि जो पिटिशनर्स हैं उनके द्वारा ये डिमांड की जाती कि स्पेशल मैरिज एक्ट ऑफ 1954 ऑफ इन, इन इंडिया उसके सेक्शन 5, 6, 7, 8, 9 और 10 इनको रिमूव करवा दिया जाए, क्योंकि ये सेक्शंस है ना स्पेशल मैरिज एक्ट के, ये क्या बोलते हैं कि अगर कोई भी शादी होती है तो उस शादी से संबंधित पब्लिक नोटिस रिलीज किया जाए।
इससे कि कल को ना किसी भी पार्टी को या किसी भी सोसाइटी के किसी सेक्शन को अगर ऑब्जेक्शन हो तो वो ऑब्जेक्शन राइज कर सके और उन ऑब्जेक्शंस को सेटल किया जा सके शादी होने से पहले। तो इसमें क्या है कि स्पेशल मैरिज एक्ट में ये प्रोविज़न मैंडेट करता है कि भाई कोई भी अगर शादी हो रही है इंटरकास्ट या इंटर रिलीजियस, क्योंकि स्पेशल मैरिज एक्ट इसीलिए लाया गया था, तो ऐसे में स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर में ये प्रोविज़न क्या कहता है कि आप पब्लिक डोमेन में नोटिस डिक्लेयर करो कि हाँ जी मैं फला फला जाति या फला फला धर्म की लड़की हूँ, फला फला धर्म की जात, धर्म जाति या फिर किसी भी बैकग्राउंड से मैं बिलोंग करने वाला लड़का हूँ और हम दोनों खुशी खुशी शादी कर रहे हैं और हमारी उम्र एक की अठारह साल है, लड़की की लड़के की इक्कीस साल से ज़्यादा है। तो ऐसे में ये पब्लिक में जब रिलीज होगा तो ऑटोमेटिकली जिसको भी ऑब्जेक्शन करना होगा वो ऑब्जेक्ट कर देंगे, फिर उसके बाद में शादी हो जाएगी। तो बोले ये जो प्रोविज़न है ना, ये अगर कंटिन्यू रहता है तो इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि प्रॉब्लम ये आती है कि वहाँ पर जब फैमिली या फिर जो सोसाइटी के लोग हैं वो ही फिर बाद में हारस करते हैं, वो ही बाद में परेशान करते हैं जो भी कपल शादी करते हैं इस तरीके से। अगर हम स्पेशल मैरिज एक्ट के करंट प्रोविजंस की बात करें तो उनमें तो सीधी बात है इंटर रिलीजियस इंटर कास्ट अगर मैरिज होती है तो उनको ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ता है। और अगर सुप्रीम कोर्ट अपने वर्डिक्ट में जो कि आने वाला है उस वर्डिक्ट में ये कह देता है कि आज स्पेशल मैरिज एक्ट में अंडर के अंडर में ही सेम सेम सेक्स मैरिज को भी हम रिकॉग्नाइज करेंगे, तो फिर वहाँ पर इनको और प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो ऐसे में ये पब्लिक नोटिस का और ये जो सिस्टम है ना, इसको डिलीट करवा देना चाहिए इस पर्टिकुलर एक्ट से, ठीक है। और मैरिज ऑफिसर का जो वर्डिक्ट होता है ना, उसको भी आप क्या कह सकते, मैरिज ऑफिसर के सामने ये प्रोविज़न क्या है, जैसे कि ऑब्जेक्शन अगर किसी पार्टी को है किसी भी शादी को लेकर के, तो मैरिज ऑफिसर के सामने ऑब्जेक्शन रजिस्टर करा सकते हैं जहाँ पे शादी का रजिस्ट्रेशन होना है, ठीक है। तो बोले इस, इस प्रोविज़न को रिमूव ही करवा दो आप कि पब्लिक नोटिस डिक्लेयर करने की ज़रूरत ही नहीं है। और ये चीज़ मैंने बताई दी कि पब्लिक नोटिस जब रिलीज़ किया जाता है स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर में, तो सबसे ज़्यादा फैमिलीज और कम्युनिटी के लोग जो हैं वो कोशिश करते हैं कि इंटरकास्ट इंटरफेथ मैरिज हो ही ना, तो वैसे ही सेम सेक्स मैरिज को भी वो अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। तो ऐसे में इनका हरेसमेंट हो सकता है जो भी सेम सेक्स मैरिज कपल्स हैं। अब आप देखो कि हाई कोर्ट्स में जो लगी हुई है ना पिटिशन, उनमें क्या है, एक तो लेस्बियन कपल का केस है, एक है कि दोनों पार्टनर्स में से कोई एक ट्रांसजेंडर है, ठीक है। तो ऐसे में इनको बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ता है कम्युनिटी मेंबर्स के द्वारा, इवन फैमिली मेंबर भी उनको बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। तो कुल मिलाकर के सोशल नॉर्म्स जो अभी सेटल्ड हैं उनके अगेंस्ट में जाकर के कोई भी तरीके की अगर शादियाँ होंगी तो उनको रोकने की पूरी कोशिश की जाएगी। उसको फिर बाद में आप रोकना चाहते हो एक्चुअल में कि हाँ जी सेम सेक्स मैरिज वाले जो भी कपल्स हैं उनको प्रॉब्लम ना देखनी पड़े, तो इस तरीके से हमें चेंजेस लाने होंगे, या पिटिशनर को इन चीज़ों पर भी ध्यान देनी होगी। एक तो Spouse वर्ड का नाम लिया इन्होंने, और दूसरा बोला क्या कि पब्लिक नोटिस जो रिलीज़ किया जाता है जिसमें कि किसी भी पार्टी को ऑब्जेक्शन हो तो वो मैरिज ऑफिसर के सामने आकर के अपनी बात रख दे कि हाँ जी हम तो इस शादी को बिल्कुल भी गलत मानते हैं, ये गलत है, तो वो चीज़ें फिर बाद में सॉर्ट आउट हो पाएगी। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट डिसाइड करेगा कि क्या है क्या नहीं आउटकम आगे, ठीक है।
नेक्स्ट आर्टिकल है दिस विंटर let us speak. देखो विंटर सेशन स्टार्ट होने वाला है, सबसे छोटा सेशन होता है ये पार्लियामेंट का। अधीर रंजन चौधरी जी जो कि लोकसभा में ऑपोजिशन लीडर हैं कांग्रेस की तरफ से, ठीक है, तो इनका ये कहना है कि पार्लियामेंट में ऑपोजिशन पार्टीज़ को बोलने का मौका कम मिलता है, तो बोलने का बोलने का मौका मिलना चाहिए। खैर हमारे लिए इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैंने निकाल लिए हैं। नंबर वन पॉइंट काम का क्या है कि 2014 से 2019 का जो लोकसभा का टेन्योर रहा, उस लोकसभा में केवल 27% बिल्स को ही मतलब पार्लियामेंट्री कमेटीज़ के पास में रेफर किया गया, जबकि सेवनटीन्थ लोकसभा जो करंट लोकसभा चल रही है उसमें अभी तक लोग अभी तक केवल 10% बिल हैं वो ही कमेटी को रेफर किए गए, बाकी सीधे वहीं की वहीं पार्लियामेंट में रफा दफा किए गए। जबकि आपको पता है कि पार्लियामेंट्री कमेटीज़ क्या करती हैं, माइन्यूट लेवल पे स्क्रूटनी करती है, क्योंकि पार्लियामेंट के पास में इतना टाइम रहता नहीं है, तो पार्लियामेंट्री कमेटीज़ उस लोड को रिड्यूस करने का काम करती हैं। तो पार्लियामेंट्री पैनल्स के बारे में एक बार आप लक्ष्मीकांत या जो भी बुक हो उसके हिसाब से एक बार रिवाइज कर लेना, है ना। दूसरा मुद्दा इन्होंने उठाया है कि इकोनॉमी की अगर बात करें तो economy no doubt fastest growing economy है वर्ल्ड में, पर वर्ल्ड बैंक ने जो अक्टूबर 2022 में डेटा रिलीज़ किया था उसके हिसाब से अगर देखें तो इस फिस्कल ईयर में इंडिया की ग्रोथ रेट 6.5% रहने वाली है। वैसे अगर फ्रंट पेज को अगर कोट करूँ ना मैं अभी, आज की न्यूज़ है इसी पेज इसी Indian Express में, तो क्या बोला गया है, इंडिया की ग्रोथ रेट रहने वाली है 6.9%, ठीक है ना, किसमें, किसके अकॉर्डिंग, वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग। खैर हमारे यहाँ पर आर्टिकल में जो दिया हुआ वो हम देख रहे हैं। फिर इन्फ्लेशन की बात करें तो इन्फ्लेशन को टैकल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग चली रही है और आज उसका डेटा, आज रिपोर्ट रिलीज हो जाएगी कि रेपो रेट कितनी क्या राइज हुई है क्या नहीं हुई है। 7 तारीख आज होगी ना, तो आज रिपोर्ट रिलीज हो जाएगी, कल हमें इसका डिटेल मिल जाएगा न्यूज़पेपर में। अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो centre for monitoring Indian economy CMIE के अकॉर्डिंग हमारे देश में 8.3% की अनएम्प्लॉयमेंट रेट चल रही है, ठीक है। तो बोले ये भी बहुत बड़ी कंसर्निंग बात है, इस पर भी मुद्दा हाईलाइट होना चाहिए, पार्लियामेंट में बातचीत होनी चाहिए। इसके अलावा डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी के इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन, जैसे कि हम अगर बात करें ईडी, सीबीआई, इलेक्शन कमीशन, बोले ये इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं, बोले इन पर एलिगेशंस लग रहे हैं कि इनके ऊपर लगातार एग्जीक्यूटिव्स अपनी पावर एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो बोले इन इनकी भी एक इंडिपेंडेंस इंश्योर होनी चाहिए। इसके अलावा इंडिया में एक कहते हैं ना कि ह्यूमन राइट्स का जो एक स्टेटस है वो बोला बहुत ज़्यादा डिक्लाइन कर गया है। अगर हम United Nation universal periodic review के हिसाब से देखें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा रिग्रेसिव एक्शंस लिए जा रहे हैं ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट में, मतलब इंडिया में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन ज़्यादा देखने को मिल रहा है। जैसे कि इनका ये कहना है राइटर का कि जी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस की बात करो या फिर कोई भी ऐसे इंस्टीट्यूशन जो कि डेमोक्रेटिक मैनर में काम कर रहे हैं, तो उनका नेशनल सिक्योरिटी या नेशनल इंटरेस्ट में नाम लेकर के और उनको फिर बाद में पनिश किया जा रहा है, उनके खिलाफ में कार्रवाई की जा रही है। तो बोले ये चीज़ भी डिबेटेबल है, इस पर डिबेट होनी चाहिए। इसके अलावा एनवायरनमेंट की बात करें तो no doubt national determined contribution में इंडिया ने अच्छा काम किया है, पर फिर भी एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स के हिसाब से अगर देखें तो इंडिया की रैंक 180 कंट्रीज़ में 180वीं रैंक आई थी। तो बोला इंडिया की एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस भी इतनी अच्छी नहीं है। फिर वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के हिसाब से देखें तो इंडिया जो है वो इंडिया में वर्ल्ड की टॉप 15 मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ में से 10 तो इंडिया में है। ये 2021 का डेटा है। अब ये फॉडर मटेरियल के तौर पे ये आप फैक्ट्स है ना काम में ले सकते हो आंसर राइटिंग के टाइम पे, या फिर आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि क्या रिपोर्ट में क्या स्टैंड है इंडिया का, कहाँ पर क्या स्टेटस है इंडिया का, बस इसी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ पर ऑपोजिशन के लीडर हैं तो डेफिनेटली गवर्नमेंट को जगाना इनका काम है। तो जहाँ जहाँ पर भी इंडिया पीछे है, बैक पे है, तो इन्होंने अपनी तरफ से ये पॉइंट्स हाईलाइट कर दिए हैं। और बाकी तो ये चाहते हैं भाई प्रॉपर डिबेट हो पार्लियामेंट में, प्राइम मिनिस्टर खुद भी प्रेजेंट हो डिबेट्स में, ऐसा नहीं हो कि केवल और मिनिस्टर से डिबेट करें पार्लियामेंट में। ये इनका डिमांड है। देखते हैं और तो बाकी क्या चलता है। ठीक है, विंटर सेशन स्टार्ट होने वाला है ही। तो देखो इस डिस्कशन में तो इतना ही कुछ था जो हमने देख लिया। Thank you very much.